Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 1.4 का क्वेश्चन नंबर 3 सॉल्व करेंगे। देखिए फिल इन द ब्लैंक्स, यानी कि हमें इन ब्लैंक्स को, सभी ब्लैंक्स को क्या करना है, भरना है। तो देखिए पहला एक क्या दिया हुआ है कि 369 डिवाइडेड बाई, और यहाँ पे ब्लैंक का साइन दिया हुआ है और इज इक्वल टू 369। अब देखिए हम यहाँ पे ऐसा क्या रखेंगे जिसको भाग देने पर 369 ही आए। तो जब हम किसी भी नंबर में एक से मल्टीप्लाई करें या फिर डिवाइड करें तो वो नंबर उतना ही आता है। तो इस तरह से यहाँ पर क्या होगा, वन रहेगा। तो यहाँ पे देखिए ए इज इक्वल टू यहाँ पे क्या हो जाएगा, 369 डिवाइडेड बाई, और यहाँ पे ऐसा क्या रखेंगे जो कि इक्वल का साइन, जो इक्वल के बाद 369 ही आए, तो यहाँ पर वन होगा। तो वन इसमें डिवाइड करेगा तो वो 369 ही आएगा। तो अब देखिए बी देखते हैं क्या दिया हुआ है कि माइनस सेवेंटी फाइव डिवाइडेड बाई कितना, माइनस सेवेंटी फाइव डिवाइडेड बाई कितना, यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ और यहाँ पे माइनस वन दिया हुआ है। तो देखिए यहाँ पर हम ऐसा क्या रखेंगे कि माइनस वन आए। जब हम किसी भी नंबर में सेम नंबर से क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं, तो वो एक के बराबर आता है, वन के बराबर आता है। और जबकि यहाँ पे माइनस दिया हुआ है तो यहाँ पे हम ऐसा क्या रखेंगे, तो जैसे ही हम यहाँ पे 75 रखेंगे तो देखिए 75 इससे डिवाइड करेगा तो एक बार में जाएगा, और यहाँ पे एक माइनस का साइन है तो वो माइनस ही आएगा। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा, तो 75 होगा। जो बी का आंसर आया वो कितना आ गया, 75 आ गया। समझ में आ गया आपको। अब देखिए, अब देखिए सी पार्ट देखते हैं क्या दिया हुआ है कि minus two hundred six divided by, यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ है और इज इक्वल टू वन दिया हुआ है। अभी हमने क्या पढ़ा कि जब भी हम किसी भी सेम नंबर से डिवाइड करते हैं तो क्या आता है, वन आता है। तो यहाँ पर भी, यहाँ पर भी क्या होगा, 206 होगा। लेकिन एक बात आप ध्यान दीजिए, यहाँ पे 206 होगा ना, लेकिन एक बात आपको ध्यान देना है इसमें क्या कि यहाँ पर प्लस वन है। अब हम यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे तो माइनस दिया हुआ है, तो एक और हम माइनस रखेंगे तो माइनस से माइनस क्या हो जाएगा, यहाँ से माइनस से माइनस क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा। इस तरह से प्लस वन आएगा। तो यहाँ पर हमें क्या होगा, इसका आंसर जो आएगा वो माइनस टू हंड्रेड सिक्स ही होगा। समझ में आ रहा है, सी का जो आंसर होगा वो माइनस टू हंड्रेड सिक्स होगा। अब देखिए डी पार्ट देखते हैं, माइनस एटी सेवन दिया हुआ है डिवाइडेड बाई कितना, फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ और फिर एटी सेवन दिया हुआ। अब यहाँ पर ऐसा हम क्या नंबर रखेंगे जिसका आंसर एटी सेवन आएगा। तो जब हम सेम नंबर यहाँ पे दिया हुआ है तो जब यहाँ पे हम वन रख दें, जब हम यहाँ पे वन रख देंगे तो क्या आ जाएगा, ये एटी सेवन बार में ही जाएगा। तो एटी सेवन तो आ गया, लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे तो प्लस का साइन दिया हुआ है, तो प्लस का साइन कैसे आएगा, यहाँ पर भी हमें प्लस माइनस रखना पड़ेगा। तो माइनस से माइनस क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा, तभी तो जाके एटी सेवन आएगा। तो यहाँ पर जो इसका आंसर आएगा डी का, डी का वो आंसर क्या होगा, तो माइनस वन इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तभी माइनस से माइनस कैंसिल होगा और ये प्लस एटी सेवन आएगा, वन रखेंगे तो माइनस वन। अब समझ में आ गया आपको। ई नंबर वाला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि यहाँ पे ब्लैंक दिया हुआ है और यहाँ पे डिवाइडेड बाई वन दिया हुआ है और is equal to minus eighty seven दिया हुआ है। तो हम यहाँ पर ऐसा क्या रखेंगे जिसका आंसर माइनस एटी सेवन आएगा। समझ में आ रहा है आपको? यहाँ पर तो वन है, कितनी बार यहाँ पे आ, कि, किस में डिवाइड करेंगे कि यहाँ पे एटी सेवन आएगा, तो जाहिर सी बात है यहाँ पे एटी सेवन ही होगा। लेकिन यहाँ पर देखेंगे आंसर में क्या दिया हुआ है इसके, तो माइनस एटी सेवन दिया हुआ, तो यहाँ पे हमें माइनस ही रखना पड़ेगा, तभी तो जाके यहाँ पे प्लस और माइनस यहाँ पे जब आपस में डिवाइड होगा तब जाके माइनस एटी सेवन होगा। एक यहाँ पे माइनस का साइन होना चाहिए, इसलिए यहाँ पे माइनस एटी सेवन हो गया। तो इसका जो आंसर आया वो कितना होगा, माइनस एटी सेवन क्या होगा, ई वाले का आंसर होगा। देखिए एफ पार्ट देखते हैं, तो एफ में क्या दिया हुआ, फिर यहाँ पे ब्लैंक दिया हुआ है और डिवाइडेड बाई फोर्टी एट दिया हुआ है, इज इक्वल टू क्या दिया हुआ है, तो माइनस वन दिया हुआ है। तो देखिए जब हम सेम नंबर में, अभी हमने पढ़ा क्या कि जब हम सेम नंबर में सेम नंबर से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा, वन आता है। तो यहाँ पर हमने तो 48 लिख दिया, एक तो समझ समझ में आ गया एक बात, लेकिन यहाँ पे देखेंगे क्या, यहाँ पे प्लस है और यहाँ पे प्लस है, इन दोनों को जब हम आपस में डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे माइनस दिया हुआ है, माइनस का साइन लाने के लिए हमें यहाँ पर भी माइनस का साइन देना होगा, इसलिए इसका जो आंसर आएगा वो माइनस फोर्टी एट आएगा इसका आंसर। समझ में आ रहा है? तो एफ का जो आंसर आया वो माइनस फोर्टी एट आया। अब देखिए जी पार्ट देखते हैं, तो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, ट्वेंटी डिवाइडेड बाई कितना, यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक दिया हुआ और माइनस टू दिया हुआ है। अब यहाँ पे देखिए हम ऐसा क्या रखेंगे जिसका टेबल पढ़ने पर ट्वेंटी आए और वो भी दो बार में आना चाहिए। तो हमें दिख रहा है क्या, टेन, क्योंकि टेन की ही टेबल में दो बार में कितना आएगा, ट्वेंटी आएगा। लेकिन यहाँ पे देखेंगे आप क्या, तो यहाँ पे माइनस दिया हुआ है, तो माइनस लाने के लिए हमें यहाँ पर भी माइनस देना होगा, तभी तो जाके एक माइनस रहेगा, तभी तो जाके आंसर माइनस होगा। तो इस तरीके से इसका जो आंसर आया वो माइनस टेन ही इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा जी वाले। आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। अब देखिए एच देखते हैं, यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक और यहाँ पे डिवाइडेड बाई और यहाँ पे फोर दिया हुआ है इज इक्वल टू क्या, माइनस थ्री दिया हुआ है। तो यहाँ पे हम ऐसा क्या रखेंगे जो कि फोर की टेबल में थ्री बार में आए। यहाँ पे माइनस थ्री दिया हुआ है ना, तो यहाँ पे ऐसा हम क्या रखेंगे कि फोर की टेबल में थ्री बार में आए। तो फोर थ्री जा कितना हो गया, ट्वेल्व हो गया। अब यहाँ पे देखेंगे आप माइनस का साइन है, तो माइनस का साइन हमें यहाँ पर लगाना होगा, तभी तो जाके माइनस का साइन एक रहेगा, तभी तो जाके यहाँ पे माइनस का साइन आएगा, माइनस थ्री। तो यहाँ पे माइनस ट्वेल्व इसका क्या हो गया, आंसर हो गया। उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो इस video में बस इतना ही, नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट video में, तब तक के लिए गुड बाय।